हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ शेयर करूंगे बहुत ही हल्दी डिप के साथ बनाये जाने वाला सैंडविच उसके लिए तीन बड़े साइस के मश्रूम लेंगे और चार से पांच मोटे लसन की कलिया लेंगे जिसे हम गैस के उपर इस तरह से जाली पे रखके रोस करेंगे अब मिक्सी जार में डालेंगे रोस्टेट मश्रूम, रोस्टेट गारलिक, पनीर, काजू, दही, नमक और पार्सले सभी चीजों को ग्राइन करके एक स्मूध पेस रडी करेंगे तो लीजिये, रडी है हमारा मश्रूम गारलिक डिप, जिसे हम कई तरह के सैंविचिस के लिए यूज कर सकते हैं हम बना रहे हैं वेजिटेबल सैंविचिस, जिसके लिए हम लेंगे टमाटर, बेल पेपर, स्कैप्सिकम और उसमें हम मिलाएंगे अपनी मश्रूम गारलिक डिप, और साथ में पैरी-पैरी पाउडर, और सभी चीजों को आपस में मिक्स कर लेंगे तो लीजिए रडी है हमारी स्टफिंग, अब हम एक ब्रेट का स्लाइज ले लेंगे और उसमें बटर को अच्छे से फिला लेंगे उसके उपर हम लगाएंगे सैलेड लीफ्स और उसके उपर टॉपिंग करेंगे अपनी स्टफिंग से और फिर एक और bread का slice लगाके इसे तवे के उपर roast करेंगे उसके लिए तवे को butter या oil से grease कर ले और फिर अपना sandwich रखके एक side से अच्छे से उसे पका ले और उसके उपर वाली side पे भी oil की coating कर दे और फिर उसकी side change करके उसे दूसरी side से भी अच्छे से golden कलर आने तक पका ले तो लीजिए ready है हमारे mushroom garlic peri-peri vegetable sandwiches ये बहुत tasty तो बनते ही हैं साथ ही ये बहुत healthy भी है प्रिक्वास के लिए और बच्चों के टिफिन के लिए एक बहुत ही बढ़िया option है रेसीपी पसंद आई हो तो लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे